Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज हम आपके लिए लाए हैं Hung Curd वाले दही वाले कोल्ड सैंडविच। बहुत आसान है बनने में और टेस्टी भी लगते हैं। तो ये सबसे पहले हमने शिमला मिर्च को बारीक काट लिया है। इसका जो रेशो है ना, वो ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि आपको एक ही लेना है, आधा ही लेना है। जो आपको सब्जी पसंद है वो आप लीजिए। इसमें इनका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। तो दो मीडियम प्याज को मैंने बारीक काट लिया है, हाफ कप के करीब मैंने Corn ले लिया है बॉइल्ड, और एक गाजर को मैंने बारीक काट लिया है, एक शिमला मिर्च को बारीक काट लिया है। ये मैंने दही ली है, Hung Curd है। इसका मैं आपको दिखाऊं, ये हमने दही को ऐसे डायरेक्ट जाली में डाल के छोड़ दिया था और नीचे ये पानी निकल आता है, ऊपर इसके ये थिक वाला दही मैंने वापस बाउल में डाल लिया है। तो ये बहुत आसान तरीका है, पहले हम कपड़े में करते थे। ये फोर स्लाइस मैंने ब्रेड के लिए हैं, whole wheat bread ली है। आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं जो भी आप खाते हैं। इसमें जो मसाले हैं वो केवल मैं Black pepper powder डालने वाली हूँ और नमक स्वाद के अनुसार, काली मिर्च और नमक। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये लिया है हमने बाउल में Hung Curd. जब आपको खाने हैं बस तभी आप बनाएंगे। तो देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी हो जाती है, ये इतना थिक होता है, तो पानी नहीं होता है इसके अंदर। तो पहले इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से, और बहुत अच्छे लगते हैं ये, हेल्दी भी हैं, साथ साथ आपके हेल्दी भी हैं। तो अब हम सबसे पहले डाल रहे हैं इसमें ये प्याज कटा हुआ, Corn डाल देंगे। देखिए चार कलर हैं, पांचवा सफेद दही है, तो बहुत अच्छे ये लगते हैं। और इनको करते हैं मिक्स, मिक्स करके देखते हैं हम। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। थोड़ा मेरी वीडियोस इरेगुलर हुई हैं इस बीच क्योंकि घर में फंक्शन था, बट अब मैं फिर से वही ट्यूसडे और सैटरडे रेगुलर रहूंगी। तो आप ज़रूर मेरे चैनल पर बने रहिए, अपने कमेंट्स लिखते रहिए, मेरा हौसला अफजाई करते रहिए। तो अब हम स्वाद के अनुसार डाल रहे हैं इसमें Black pepper powder. इसका फ्लेवर इसके अंदर बहुत अच्छा लगता है। फ्रेश कुटी हुई भी आप डाल सकते हैं। तो ये डाल दी हमने Black pepper और इसमें डाल दिया Salt. और सबसे अच्छा तरीका है कि डालने के बाद, मिलाने के बाद आप टेस्ट करके देख लीजिए, किसी चीज़ की कमी है तो आप अभी ऐड कर सकते हैं, बाद में फिर कुछ नहीं होने वाला।
तो ये ली है हमने ब्रेड और इसके ऊपर हम अच्छे से इसको स्प्रेड करेंगे। देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं छूटा है, क्योंकि दही जो है वो थिक है, तो ये बहुत ज़रूरी है। आप इसको ग्रिल भी कर सकते हैं, बट मैं आज कोल्ड सैंडविच बता रही हूँ जो फटाफट बनने वाले हैं और किसी के आने से पहले ना आप इसको बना के रख सकते हैं। जैसे ही कोई आने वाला है उससे थोड़ी देर पहले आप पूरी तैयारी करके रख लीजिए। नमक और काली मिर्च आप तभी मिलाइए और फटाफट बनकर तैयार है। बच्चे भी बना सकते हैं। ऐसे हम चारों तरफ से इसको लगा लेंगे, इवनली स्प्रेड करेंगे। देखिए कितना देखने में अच्छा लग रहा है, खाने में तो है ही। इसको हम ऐसे प्रेस करेंगे और आप सीधा भी ऐसे डायरेक्ट अगर खाते हैं, फ्रेश ब्रेड है तो डायरेक्ट भी खा सकते हैं, बट मुझे इसके किनारे कट करके अच्छा लगता है तो मैं कर रही हूँ इसके किनारे कट। आप स्प्रेड लगाने से पहले भी कट कर सकते हैं, बट मैं थोड़ा सैंडविच फाइन लगे उसको लगाने के बाद ही कट करती हूँ। बहुत फाइन आप कट करिए, मतलब पतला ही कट करिए, ज़्यादा बहुत मोटा करने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए ये हो गया है तैयार। अब आप कैसे भी मनचाहे पीसेस में इसको कट कर सकते हैं। तो हम पहले इसको ऐसे कट कर रहे हैं और फिर हम स्क्वायर पीस में इसको छोटे-छोटे स्क्वायर पीसेस के बनाएंगे और इसको इस तरह से भी कट कर लेंगे। तो बड़े नाइफ की मदद से बहुत आसानी से ये कट हो जाएंगे। ब्रेड नाइफ आप रखिए अगर आप सैंडविच बनाने के शौकीन हैं। और ये देखिए full of vegetables fresh sandwich बनकर हमारे तैयार हैं। Thank you so much for watching my recipe. तो देखिए लग रहे हैं ना यमी, और ये बहुत सॉफ्ट हैं, खाने में ना बहुत सॉफ्ट है, फुल ऑफ फीलिंग है। तो जरूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much.